पिंजौर में हैंडीकैप एक दुकानदार के साथ मारपीट के आरोप में होमगार्ड IG के खिलाफ मामला दर्ज, पिंजौर पुलिस ने किया गिरफ्तार। पिंजौर में हैंडीकैप एक दुकानदार के साथ गाली गलौच और दुकान में तोड़फोड़ करने के आरोप में पिंजौर पुलिस ने एक मामला शिकायत के आधार पर दर्ज किया है। इस संबंध में एक वीडियो फुटेज भी खूब वायरल हो रही है, जिसमें आरोपी होमगार्ड IG एक हैंडीकैप के साथ उलझता दिखाई दे रहा है और बाद में उसे एक छड़ी से हैंडीकैप को मारने का वीडियो भी वायरल दिख रहा है, जिसके बाद पीड़ित दुकानदार तलविंदर सिंह ने शुक्रवार को पिंजौर पुलिस में होमगार्ड IG हेमंत कलसन के खिलाफ एक शिकायत दी, जिस पर कार्रवाई करते हुए पिंजौर पुलिस ने दुकान में घुसकर तोड़फोड़ करने, गाली गलौज और मारपीट की शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। दुकानदार तलविंदर सिंह के सिर पर और हाथों पर काफ़ी चोटें आई हैं और इसकी वीडियो फुटेज भी खूब वायरल हो रही है, जिसकी वीडियो फुटेज पिंजौर पुलिस के पास भी पहुंच गई है। पिंजौर पुलिस जांच पड़ताल करने में जुटी हुई है।